नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर से आपके सामने संगीत से जुड़ी हुई एक और वीडियो लेकर हाजिर हो चुका हूँ। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेज आए हैं चैनल पर, तो उन्होंने पूछा है कि सर हमने Tabla लिया है और हमें तबले के हर पार्ट के बारे में, यानी कि जो उसके अलग-अलग अंग हैं उनके बारे में प्रॉपर जानकारी होनी चाहिए कि हमें उनकी कैसे संभाल करनी है और कौन-कौन सी जो चीज़ें हैं, यानी कि कौन-कौन से पार्ट्स हैं जो तबले में यूज़ हुए हैं, उसके बारे में डिटेल में हमें बताया जाए। तो देखिए, आज की जो वीडियो है ये तबले के पार्ट्स के ऊपर जुड़ी हुई है, तबले के विभिन्न अंगों के ऊपर जुड़ी हुई है। तो चलिए आज बात करेंगे तबले में विभिन्न अंग और मैनी टाइप्स, मैनी पार्ट्स कौन-कौन से हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आ, हम जो देखते हैं तबले में टू पार्ट्स होते हैं यहाँ पर, यानी कि दो भाग होते हैं तबले के। तो ये जो छोटे वाला भाग होता है जो लकड़ी का बना होता है, आप देख सकते हैं, इसको मदीन या चट्ठू बोलते हैं। और इसमें आप देख सकते हैं इसका जो मुंह का साइज होता है वो थोड़ा छोटा होता है और ये लकड़ी का बना हुआ होता है और ज़्यादातर आज लकड़ी का ही बना हुआ मिलता है। पहले <clears throat> ये मिट्टी का भी बना हुआ मिलता था, पर बहुत समय पहले मिट्टी के बने हुए तबले बंद हो गए, क्योंकि उसमें क्या है कि जो मिट्टी का Tabla है वो जल्दी ख़राब हो जाता था। तो बस उसके बाद लकड़ी यूज़ की गई तबले में। तो चलिए इसको हमने जान लिया, इसका नाम जान लिया पूरे तबले का, छोटे तबले का। तो इसको मदीन या चट्ठू बोलते हैं। तो इधर आ जाते हैं, ये हमारा बड़ा Tabla है, इसको बोलते हैं डग्गा या डुग्गी। तो ये जो हमारा बड़ा Tabla होता है ये मेटल का बना होता है, ज़्यादातर मेटल का ही आपको आजकल मिलेगा। और कुछ ऐसे भी हैं, ऐसे भी डग्गे हैं या इसको धामा भी बोलते हैं, तो आपको ऐसे डग्गे भी मिलेंगे जो लकड़ी के बने हैं। तो ज़्यादातर कव्वाली में ऐसे जो डग्गे होते हैं वो यूज़ होते हैं, और जो मेटल के बने होते हैं वो हर किसी गायन शैली में, यानी कि कोई भी गाना है उसके साथ मेटल का Tabla यूज़ कर लिया जाता है और इसकी साउंड बहुत अच्छी होती है। तो चलिए अब इसके विभिन्न पार्ट्स के बारे में जानकारी लेते हैं। तो सबसे पहले मैं मदीन में जो क्या-क्या चीज़ें यूज़ हुई हैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं जो हमारी मदीन है, ये हमारी मदीन है, इसमें आप देख सकते हैं इसमें लकड़ी के कुछ टुकड़े लगे हुए हैं। तो सबसे पहले इनके बारे में बात करते हैं। इसको बोलते हैं गट्टियाँ, लकड़ी की गट्टियाँ, यानी कि या इसको लकड़ी के गट्टे भी बोल देते हैं। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, ये देखिए विभिन्न प्रकार के गट्टे यहाँ पर लगाए हुए हैं, एक ही साइज़ के होते हैं ये सारे, और और तबले को टाइट करने के लिए इनका यूज़ होता है। तो अब देखिए इनको गट्टे बोलते हैं, बस आपने इतना ध्यान में रखना है, बस ये याद कर ले, इनको गट्टे बोलते हैं। और ये जो हमारी आप रस्सी जैसी आपको जो दिखाई दे रही है, इसको हम बोलते हैं बद्धी। तो ये जो बद्धी होती है, इससे क्या होता है, जब गट्टियाँ टाइट करते हैं तो ये बद्धी खिंच जाती है और हमारा तबला टाइट हो जाता है और उसको किसी भी स्केल के ऊपर, किसी भी स्वर के ऊपर इसे ट्यून कर लिया जाता है। तो ये इसका बद्धी का ये रोल होता है और गट्टियों का ये रोल होता है कि तबले को टाइट करने में इनका प्रयोग किया जाता है। तो आगे चलते हैं। अब आ, आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इन बद्धियों के नीचे ये लकड़ी का बना होता है। ये जो मदीन है लकड़ी का बना हुआ है और ये बहुत सारी लकड़ी का ये जो मदीन है बनता है। शीशम की लकड़ी का, नीम की लकड़ी का, आम की लकड़ी का, विजयसार की लकड़ी का और भी बहुत सारी लकड़ी ऐसी है जिससे ये बनता है। और आज के समय में सबसे अच्छी लकड़ी जो माना जाता है वो शीशम की लकड़ी को माना जाता है, क्योंकि एक तो ये भारी होती है और ये जल्दी ख़राब नहीं होती। और कुछ जो महंगे तबले होते हैं मदीन में, उनमें विजयसार की लकड़ी को यूज़ किया जाता है, जो सालों साल, बहुत सालों तक सालों तक बड़े आराम से चलती है। तो चलिए अब आगे बात करते हैं। अब ये जो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है, ये वाइट कलर की स्किन जो लगी होती है, ये बकरे की चमड़ी की लगी होती है और बकरे की चमड़ी से इसको बनाया जाता है और इसको बहुत अच्छे ढंग से साफ करके इसके ऊपर लगाया जाता है। इसको बोलते हैं पुड़ी। पुड़ी बोलते हैं इसको। इस पुड़ी के ऊपर ये जो आप देख रहे हैं ब्लैक कलर की, इसको बोलते हैं स्याही, इंक। इंक तो इसको नहीं बोल सकते, बट इसे स्याही ही बोलेंगे, क्योंकि ये तबले का अंग है और इसे शुरू से लेकर जब से तबला बना है अभी तक इसको स्याही बोलते आ रहे हैं। और ये वो स्याही नहीं है जिससे लिखा जाता है, ये अलग-अलग जो लोहे के चूरण, फिर उसको जोड़ने के लिए स्पेशल फेविकोल जो यूज़ होता है उसके मिश्रण से इसको बनाया जाता है। तो ये स्याही है, बस ये आपने ध्यान में रख लेना है, इसको याद कर लेना है। ये स्याही है, ये वाइट कलर की स्किन, ये पुड़ी है और ये हमारी जो रस्सियाँ आपको दिखाई रही है, इसको बद्धी बोलते हैं। ये लकड़ी की जो है, इसको गट्टियाँ बोलेंगे या गट्टे बोलेंगे। तो ये हमारा मदीन के सारे पार्ट्स हो गए। अब और जो पार्ट्स रहते हैं, ये आप देख सकते हैं, ये स्याही है और ये बीच में जो जगह है, ये जो बीच में जगह है, इसको मैदान बोलेंगे। ये हमारा मैदान है और इससे इधर आ जाएँगे तो ये जो हमारा है, ये किनार है। तो ये साइड में जो है, इसको किनार बोलेंगे। तो ये हमारा मदीन का जितने भी अंग हैं मदीन के, मैंने आपको बता दिए। अभी एक अंग और रहता है जिसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, वो है ये आपको जो दिखाई दे रहा है जिसके ऊपर ये बधियाँ लगाई गई हैं, इसको गजरा बोलते हैं। ये जो गजरा है, ये जो हमारी पुड़ी है उसको टाइट करने में काम आता है, जिससे क्या है हमारा जो प्रॉपर बैलेंस बन जाता है पुड़ी का, और ये पुड़ी कभी भी फटती नहीं है। और ये गजरा जो हमेशा सही ढंग से पुड़ी को खींचे रखता है और जो हमारी पुड़ी है सालों साल बहुत सालों तक चलती है। तो इस गजरे से तबले को थोड़ा बहुत ऊँचे नीचे करने के लिए, ट्यून करने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। तो चलिए अब आगे चलते हैं। आपको ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, इसको बोलते हैं गद्दी। तो जिसके ऊपर तबला रखा जाता है, दोनों ये आपको दिखाई देंगी यहाँ पर, ये डग्गे की है, ये मदीन की है। ये दोनों जो आपको इसको बिन्नू भी बोल देते हैं, पर इसको गद्दी बोलेंगे क्योंकि इसके ऊपर तबले को रखा जाता है। तो इसके ऊपर तबले रखने के बाद जो हमारा तबला है वो कहीं भी हिलता नहीं है, बड़ी आसानी से उसको बजाया जाता है। तो चलिए अब आगे चलते हैं, डग्गे पर चलते हैं। तो ये हमारा है डग्गा, डुग्गी या फिर धामा। तो इसको ये तीन नाम दिए गए हैं। तो चलिए अब इसके जो पार्ट्स हैं, इसके जो अंग हैं, उनको जान लेते हैं। तो ये जो ब्लैक कलर की है, ये भी इसमें स्याही है, और जो ये जो वाइट कलर की आपको दिखाई दे रही है, इसको पुड़ी बोलेंगे, स्किन बोल सकते हैं। तो ये भी बकरे की चमड़ी से बनाई जाती है, तो ये इसमें यूज़ की जाती है। और ये आप देख सकते हैं, इसको भी हम गजरा बोलेंगे। ये आप देख सकते हैं, इसको हम गजरा बोलेंगे। ये सारा जिसके ऊपर ये बद्धियाँ लगी होती हैं, इसमें भी बद्धियाँ लगाई गई हैं। और अब नीचे आते हैं, ये हमारा जो डग्गा है, धामा है, ये मेटल का बना होता है। ये बहुत प्रकार की मेटल से बनाया जाता है, जैसे लोहे का, स्टील का, पीतल का, तांबे का। और जो सबसे अच्छा माना जाता है वो पीतल का माना जाता है, और ये ढाई किलो से तीन किलो के बीच होना चाहिए। और अगर ढाई किलो से तीन किलो के बीच है तो इसकी साउंड बहुत अच्छी होगी। अगर आप हल्का लेंगे तो उसकी जो गूंज है वो थोड़ी सी कम होगी। तो ये पीतल का और तांबे का सबसे बेस्ट माना जाता है, क्योंकि इसमें कभी जंग नहीं लगता और ये जल्दी बेंड नहीं होता। और जो लोहे का बना होता है उसमें जल्दी जंग लग जाता है और जो स्टील का है वो थोड़ा सा हल्का होता है और उसकी जो गूंज है थोड़ी सी कम होती है। तो इसलिए पीतल का सबसे अच्छा माना जाता है। तो अब आप देख सकते हैं इसमें बद्धियाँ लगी हैं, ये इसका गजरा है, ये इसकी स्किन है जिसको पुड़ी बोलेंगे, ये ब्लैक कलर की स्याही है। और ये हमारा मैदान है जो बीच में है और ये जो साइड पर है ये हमारी किनार है। तो बस ये इसके पार्ट्स हैं डग्गे के। अब आप देख सकते हैं इसमें कितने घर होते हैं। तो अब आप गिनेंगे, यहाँ से मैं उंगली रख रहा हूँ, इसके घर हैं कि कितने इसमें आ, कितनी बदियों में इसको डिवाइड किया गया है गजरे को। तो देख सकते हैं आप, एक यहाँ से मैं गिन रहा हूँ, यहाँ उंगली रख ली है मैंने, देख लीजिए यहाँ उंगली रख ली है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। तो ये सोलह घर हैं, मदीन में भी सोलह घर होते हैं। तो बस ये चीज़ें जो है ये तबले में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये चीज़ें यूज़ होती हैं तबले में। और आप समझ गए होंगे इसके तबले के अलग अलग पार्ट्स और किन चीज़ों से ये बना होता है और कौन सा tabla आपके लिए सबसे बेस्ट है, किसका बना होना चाहिए, ये भी सारा मैंने आपको बीच में बता दिया वीडियो में। तो मेरे प्यारे students और मेरे प्यारे दोस्त, आपको समझ आ गया होगा कि तबले के कितने पार्ट्स हैं और किन किन चीज़ों से ये बना होता है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियोस को शेयर करना मत भूलिए। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में एक नए लेसन के साथ फिर से हाजिर हो जाऊंगा। धन्यवाद।